दोस्तों, पाकिस्तान के खिलाफ कप्तान रोहित शर्मा ने लगाया अपने करियर का सबसे बड़ा छक्का और गेंद को मैदान से बाहर भेज दिया। कैसे कप्तान रोहित शर्मा ने केवल 12 गेंदों में ही पाकिस्तान के खिलाफ जड़ दिए 60 रन। दोस्तों, आप जानना चाहते हो कप्तान रोहित शर्मा की इस तूफानी बल्लेबाजी के बारे में तो वीडियो को कंप्लीट देखना। दोस्तों, वनडे वर्ल्ड कप में आज भारत और पाकिस्तान के बीच मुकाबला खेला गया, जहां भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने पहले गेंदबाजी का फैसला किया। पहले बल्लेबाजी करते हुए पाकिस्तान की टीम एक सौ इक्यानवे रनों पर ऑल आउट हो गई। टीम इंडिया की ओर से सभी गेंदबाजों को दो दो विकेट मिले, तो वहीं टीम इंडिया ने आसानी से इस लक्ष्य का पीछा कर लिया। भारतीय टीम की ओर से एक बार फिर कप्तान रोहित शर्मा की धमाकेदार पारी देखने को मिली। दोस्तों, रोहित शर्मा ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए तिरसठ गेंदों में छियासी रनों की पारी खेली। अपनी इस पारी में रोहित शर्मा ने छह चौके और छह छक्के लगाए। दोस्तों, अगर कप्तान रोहित शर्मा के चौके और छक्कों को जोड़ा जाए तो उन्होंने केवल बारह गेंदों में ही साठ रन जड़ दिए। इसके साथ ही उन्होंने मैदान में एक ऐसा लंबा हिट लगाया कि गेंद मैदान से बाहर जाकर गिरी और इसे रोहित शर्मा के करियर का सबसे लंबा छक्का बताया जा रहा है। दोस्तों, कप्तान रोहित शर्मा की पारी आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं। इस वीडियो में इतना ही। Thank you.